बेगुसराय में खूल गया है देव ओटो का दूसरा ब्रांच जहां पर अभी हम मौजूद हैं देव ओटो के दूसरे ब्रांच में जिसका आज उदगाटन हो गया है यह आपको 80-90 किलीमेटर इसका बंच है एक चार्जर पर बहुत लॉकोस्ट की स्कूटी है इतने लॉकोस्ट में आपको मतलब स्कूटी मिले खाभी नहीं एक चार्ज पर जो है लगभग 80 से 100 km तक का ये पकड़ सकता है आपको एक चार्जिंग पर 120 से 130 km का रेंज है इसका एक चार्ज पर? एक चार्ज पर 120 से 30 km चलती है ये ये देखें ये स्प्लेंडर की तरह बिलकुल हूब अ हूब जो है देखने को मिल रही है आफी जादा मालेज देती है 100 से 500 km एक चार्ज पर देती है ये एक वराइटी है मोटो वोल्ट कमपनी की साइकिल्स है एक बार चार्ज कीजिए 70 से 100 km का आपको साइकिल का मालेज मिल जागा और यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक, स्कूटी, बाइक और जितने भी साइकिल्स है वो मिल जाएंगे जहां एक चार्ज पर लगभग 100 से 1500 km तक आप सफर कर सकते हैं और अभी देखें यहाँ पर बहुत सारे साइकिल्स है स्कूटी है और फिर बाइक है क्या-क्या जिसका माइलेज है हम बारी-बारी से जानने की कोशिश करेंगे यह साइकिल है यह जो है लगभग कितना का माइलेज देता है एक बार चार्ज होने पर यह साइकिल अर्बन मॉडल में है मोटो वोल्ट कंपनी का साइकिल है एक बार चार्ज होने पर ये 120 किलोमेटर का रेंज है यह वाला साइकल जो है ये क्या है यही यह भी मोटो वोल्ट का साइकल हुआ यह इसका 37,975 रुपया प्राइज है एक चार्जिंग पर ये 60-70 किलोमेटर आपको चलती है इसमें देखिए फंक्शन में आपको डिस ब्रेक मिल जाएगा दोनों तरप आगे पीछे डिस ब्रेक है यहां स्टैंड बना हुआ है साइकल में मतलब समान रखने के लिए यमसम 100 kg तक वजन आप इस पर लोड कर सकते हैं 100 kg जी आराम से 100 kg तक का वजन लोड करके साइकल को ल इसमें तेंट कीटाइज को इतने मतल हीधाइंन स्टैंट फोछ तक ही लुडूर ऑगया है इसमें काफिछय यहां पर कितना इतना किया है कि डिक्त आप Latt 6 में यहां पर यह देखे, बैक्री का सेग्मेंट दिया गया पीछे केरियर है, यहां पर स्पीडो मीटर दिया गया है आगे में तो तमाम चीज है यहां से आपको इधर दिखाई यह केमरा, इखेज है, यहां से लाइट वगयरा हर चीज की सुबिदा लाइट जलता है रात में एक स्कूटी है एक्स वील लिखा हुआ है ये कौन सी कमपनी की है श्री इंटरप्राजिस की स्कूटी है ये इसका क्या माइलेज होगा ये आपको 80-90 किलोमेटर इसका रेंज है एक चार्जिंग पर बहुत लोकोस्ट की स्कूटी है इतने वगेरा सब आपको मिलेगा और हेलमेट लॉक है हर चीज है यहां देख सकते हैं अलॉई वील्स भी है काफी प्यारा और फैंसी लुक दिया गया है ये देखें ये स्प्लेंडर की तरह है बिल्कुल हूब हूब जो है देखने को मिल रही है लेकिन ये स्प्लेंडर की तरह जो है काफी जादा मालेज देती है 100 से 500 किलोमीटर एक चार्ज पर देती है रेड लंग का जो है ये प्यारा सा आपको गारी देखने को मिलेगा क्या क्या खासियत है इसमें सेम कम से कम 200-200 केजी तक इसका लोडिंग केपिसिटी है 500 किलोमीटर इसका ये चार्जिंग पर रेंज है और 100 परसंट 500 किलोमीटर ये चलेगी 100 परसंट जी हाँ देखिए यह हूँ बहूँ स्प्लेंडर देखने को मिल रही है अगर आप इलेक्ट्रिक वाइक ख़रना चाहते हैं तो स्प्लेंडर के तरह देख सकते हैं काफी light weight में जो है यह आप खड़ी सकते हैं स्प्लेंडर लोग की यह आपको बाइक देखने को मिलेगी इसका क्या नाम है A1 सुरेजा कंपनी का है ये अच्छा A1 सुरेजा सेम कंडिसन है हर चीज वही है जैसे ब्रेक उसमें पीछे वाला पीछे मतलब पैर में रहता है उसी तरह से है एक और अगय वाला ब्रेक इसके हाथ में आपको एक चार्जिंग पर 120-130 km का रिए इसका चार्ज पर भी काफी आपको light रखेगा tubeless tire आगे पीछे disc brake भी है यहां पर देख सकते हैं काफी कोफ़ूरत यह जो digital life देख सकते हैं इधर आए रिमोट लॉक है ना इसमें सब में रिमोट लॉक है देखे यहां पर इसी का देखे एक और variant है यहां पर यह color देखे इसका एक और color देख सक वाला feeling मिल जाएगा देव ओटो मोबाइल का second branch में जहां पर बगराहा D में जो है यह खुला है NH 28 पर खुला है और first branch जो है NH 31 पपरोर में है और यहां आकर जो है आप चाहे दोनों ब्रांच से जो है अपना मनपसंद E bike खड़ी सकते हैं मनपसंद E cycle ले सकते हैं मनपसंद E स्कूटी ले सकते हैं देव ओटो मोबाइल के यहां